हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Law Easy में। मैं Pankaj Wadhwani, advocate and law lecturer, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के एक नए विषय पे। और इस विषय का नाम है Juvenile Justice Act, जिसको हम किशोर न्याय अधिनियम कहते हैं। और ये किशोर न्याय अधिनियम वैसे तो 1986 में बना था, 1986 में बना था। उसके बाद इसमें अमेंडमेंट करके पुराना act हटाकर 2000 में एक नया act लाए गए थे, किशोर किशोर न्याय देखभाल एवं संरक्षण अधिनियम 2000, उसको भी रिपील कर दिया गया। दिल्ली गैंग रेप के बाद आप सभी को पता है दिल्ली गैंग रेप जो हुआ था, निर्भया कांड जब हुआ था 2013 के बाद इसमें भी अमेंडमेंट कर दिया और नया Juvenile Justice Act 2015 आया। हालांकि इसकी बहुत आलोचना भी हुई है कुछ बातों पे। आइए समझते हैं ये Juvenile Justice Act है क्या। तो इसे हिंदी में कहा जाता है किशोर न्याय अधिनियम, Juvenile Justice Act. ये juvenile जो शब्द है, नॉर्मली ये आ, किशोर जो शब्द है ये आयु, एक आयु ग्रुप होता है 12 से लेकर 18 साल के जो आयु वर्ग है, जिसे हम किशोरावस्था कहते हैं, एडल एडोलसेंट एज कहा जाता है, तो उसके लिए इसका इस्तेमाल किया गया है। किशोर का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति, ऐसा बच्चा जो 12 साल से बड़ा है और 18 साल से कम है, क्योंकि 12 साल से कम उसको चाइल्ड कहेंगे। और लेकिन जो चाइल्डहुड से एडल्टहुड में आने की जो एक एज होती है, जिसे हम किशोरावस्था बोलते हैं, जिसमें शारीरिक परिवर्तन होते हैं और व्यक्ति के दिमाग में जब बचपन से बड़े में जब वो कन्वर्ट होता है तो उसको दुनियादारी की बहुत धीरे धीरे समझ डेवलप होने लगती है। तो एक ऐसी आयु होती है जिसमें बिगड़ने की आशंका बहुत होती है, यानी ऐसा बच्चा जो होता है, कानून अगर उसे सही तरीके से प्रॉपर केयर नहीं मिलेगी तो वो क्या हो सकता है, इन कॉन्फ्लिक्ट विथ लॉ, मतलब ऐसा बच्चा कानून के अगेंस्ट कार्य करने लगता है और इसे डेलिक्वेंट चाइल्ड बोलते हैं। डेलिक्वेंट यानी जो अपराध से, अपराध के अपराधियों के इजी कांटेक्ट में आ सकता है, खुद भी अपराध कर सकता है और उनके खिलाफ भी अपराध हो सकते हैं। तो इसीलिए किशोर जो है इसी को juvenile कहा गया है कि ऐसा एज ग्रुप जो 12 से 18 साल का है और एक ऐसे स्पेशल एज, एक विशेष आयु मानी जाती है, क्योंकि ऐसी स्थिति में बच्चों में शारीरिक और मानसिक तेजी से परिवर्तन आता है और यह आयु जो होती है इसमें बच्चे के खिलाफ अपराध हो भी सकते हैं या बच्चा स्वयं भी अपराध कर देता है। तो हमारे संविधान में, भारत के संविधान के अनुच्छेद 15(3 में राज्य सरकारों को और केंद्र सरकारों को शक्ति दी गई है कि वो बच्चों के लिए विशेष कानून बना सकते हैं और इसी अनुच्छेद का उपयोग करते हुए हमारी संसद ने कानून बनाया बच्चों के लिए। और एक कन्वेंशन हुआ था बच्चों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, एक अभिसमय हुआ था 1989 में, जिसमें भी ये कहा गया था कि कभी भी किसी बच्चे को फांसी की सज़ा, किसी बच्चे को आजीवन कारावास और किसी बच्चे को कठोर कारावास और 7 साल से अधिक का कारावास नहीं देना है। और चूंकि भारत ने भी इस कन्वेंशन में भाग लिया था, भारत ने भी अपनी सहमति दी थी, तो हमें अंतर्राष्ट्रीय सहमति के अनु के अनुरूप अपने देश में भी एक कानून बनाना था और उसी को देख के हम लोगों ने Juvenile Justice Act जो पुराना 1986 था, इसमें अमेंडमेंट करके नया act लाए थे हम, Juvenile Justice Act 2000 का, और जो कि अभी दिल्ली गैंगरेप के बाद और बदल गया, 2015 का वर्तमान में Juvenile Justice Act लागू है।
तो ये कहता है कि जुवेनाइल्स जो यदि अपराध करते हैं, यदि बच्चे अपराध करते हैं, किशोर यदि कोई अपराध करता है तो उसके लिए सेपरेट अलग से कोर्ट होनी चाहिए। तो हर ज़िले में juvenile justice बोर्ड बनाया गया है, जिसे हम किशोर न्यायालय कहते हैं। तो किशोर न्यायालय एक स्पेशल कोर्ट होती है जिसमें किशोरों के मामलों को डील किया जाता है। साथ ही साथ इनकी जेल भी सेपरेट होती है, इनको उन जेलों में नहीं रखा जाता है जहाँ पर ऑलरेडी पेशेवर मुजरिम बैठे हुए हैं। यदि वो पेशेवर मुजरिम के साथ में यदि बच्चों को रख देंगे, ऐसे किशोरों को रख देंगे, तो ऐसी स्थिति में उनका वहाँ पे कोचिंग सेंटर हो जाएगा, उल्टा अपराध की ट्रेनिंग मिल जाएगी। इसीलिए उनके लिए स्पेशल जेल बनाने का प्रावधान है, जिसे हम रिहेबिलिटेशन सेंटर बोलते हैं। रिहेबिलिटेशन सेंटर का मतलब होता है पुनर्वास केंद्र, इसको जेल ना बोल के पुनर्वास केंद्र बोलेंगे, जहाँ पर बच्चों के लिए वो स्कूल जैसी प्रार्थनाएं होती है, कोई कठोर कारावास या चक्की चक्की पीसना, पत्थर तोड़ना, ऐसा कोई कठोर कारावास नहीं होता है। उन्हें वापस एक सभ्य नागरिक में बदलने की एक ट्रेनिंग दी जाती है। तो स्पेशल जेल होती है जिसे हम केयर, जिसमें केयर और रिहेबिलिटेशन मतलब उनकी देखभाल होती है। तो अभी वाला जो act है, पुराने act में 18 साल की आयु रखी गई थी किशोर के लिए, लेकिन जो नया act 2015 आया है उसने बोला है कि यदि बच्चा 16 साल का, 16 साल से 18 साल के बीच का बच्चा है और उसने हीनियस क्राइम किया है, ऐसा किशोर जिसकी आयु 16 साल से अधिक है और 18 साल से कम है, उसको फिर एडल्ट के माफिक, यानी उसकी ट्रायल जो होगी वो एडल्ट के रूप में ली जाएगी। He will be tried same as the adult, अगर वो हीनियस ऑफेंसेस में। और इसका कारण आप सभी को पता है दोस्तों, जो दिल्ली गैंगरेप हुआ था उसमें जो चार आरोपी थे गैंगरेप में से एक आरोपी जो juvenile था, और juvenile का सबसे बड़ा रोल होने के बावजूद भी चूंकि उसकी आयु कम थी तो उसे juvenile बोर्ड में ट्रीट किया गया था और juvenile board ने उसे तीन साल की सज़ा देके छोड़ दिया, आज वो बाहर है। तो जुडिशरी ने इसमें अमेंडमेंट की बात की थी कि इस कानून में अमेंडमेंट होना चाहिए कि जो व्यक्ति ऐसे जघन्य अपराध करते हैं, ऐसा बच्चा जो जघन्य अपराध करता है तो उसे एडल्ट के रूप में ही ट्राई करना चाहिए। तो निर्भया केस जो दिल्ली गैंगरेप केस 2012 है उसमें यह अमेंडमेंट आया और ministry of women and child development यानी महिला बाल विकास मंत्रालय, तत्कालीन जो मिनिस्टर थी श्रीमती मेनका गांधी, उनके द्वारा यह प्रारूप तैयार करवाया गया। और 2016 में नोटिफिकेशन क्रमांक दो यानी इसका संख्यांक क्रमांक दो है juvenile justice act का, और इसमें कुल मिला के 112 धाराएं हैं, कुल मिला के इसमें 10 चैप्टर्स हैं। और 31 दिसंबर 2015 को जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे आदरणीय श्री प्रणब मुखर्जी जी, उन्होंने इस पे अपनी अनुमति प्रदान की और 15 जनवरी 2016 से ये भारत में लागू हो गया। तो ये जो कानून है juvenile justice act 15 जनवरी 2016 से लागू हुआ है और इस कानून में कुछ और महत्वपूर्ण अमेंडमेंट भी किए गए। इस कानून में जो पुराने कानून में बातें नहीं थी वो इसमें जोड़ी गई। एडॉप्शन लॉ से संबंधित भी कुछ नियम बनाए गए। एडॉप्शन का मतलब होता है दत्तक ग्रहण, गोद लेना। बच्चों के गोद लेने के बारे में अनेक अनियमितताएं हो रही थी, उस अनियमितताओं को दूर करने के लिए, हालांकि गोद लेने के लिए हमारे देश में Hindu adoption and maintenance act 1956 जो है हिंदू बौद्ध इन लोगों के ऊपर लागू होता है। ऐसे ही गार्जियनशिप एंड वार्ड्स act 1890 जो मुस्लिम्स पे लागू होता है। इन दोनों act को रिपील किए बिना, यानी इन act को खत्म किए बिना कुछ एडॉप्शन के नियम कानून इसमें भी डाल दिए गए juvenile justice act दो, 2015 में।
अभी juvenile justice, इसके लिए ये कहा गया है कि juvenile justice बोर्ड होगा, मतलब juvenile के मामले जो होते हैं वो ऑर्डिनरी जिला कोर्ट में ट्रीट नहीं होंगे, juvenile justice बोर्ड बनाया जाएगा और इसमें ट्रीटमेंट ऑफ juvenile, यानी इनका, इनको सजा देने की जो ट्रीटमेंट, इन, इनका इलाज करना जरूरी है ना, सजा की जगह इलाज पर यह फोकस करता है कानून। और साथ ही साथ इसका एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म, जब भी कानून आया तो कई लोगों ने इसको क्रिटिसाइज़ किया, ये जो 18 से 16 साल कर दी गई, इस बात को क्रिटिसाइज़ किया, आलोचना की गई। उन्होंने कहा कि ये साहब ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का वॉयलेशन है, यानी जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड 18 साल का है, भारत ने उसको 16 साल करके उसका वॉयलेशन किया है। और इन लोगों का कहना है कि ऐसे बच्चे को एजुकेट करना चाहिए इंस्टेड ऑफ पनिश, मतलब ऐसे बच्चों को जो उन्होंने अपराध किए उनको एजुकेट करना चाहिए, ना कि पनिशमेंट देना चाहिए। तो किंतु हीनियस ऑफेंसेस में इस प्रकार के तर्क I think नहीं चलते हैं। तो ये था juvenile justice act 2015। I think आप सभी को समझ में आया होगा। Thank you for watching this video. Kindly subscribe my channel Law Easy. Thank you so much.